नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। दोस्तों, आए दिन आपको न्यूज़ में सुनने को मिलेगा कि पर्सियन गल्फ के स्ट्रेट ऑफ हॉर्मूज में iran की नेवी ने यूएस के तेल के टैंकर्स पे गोलियां चलाई, उनको सीज करने की कोशिश की, फिर यूएस की नेवी आकर उनको वहां से छुड़ा ले गई। अभी रिसेंटली ऐसी ही एक न्यूज़ फिर से आई जिसमें iran की नेवी ने स्ट्रेट ऑफ हॉर्मूज में दो अमेरिकन ऑयल टैंकर्स को टारगेट किया, एक पे गोलियां चलाई, फिर यूएस नेवी ने आकर उनको रेस्क्यू किया। दोस्तों, ये जियोपॉलिटिकली बहुत ही सीरियस मैटर है। दोस्तों, यहाँ पर दो अहम सवाल निकल कर आते हैं। पहला कि पर्सियन गल्फ में यूएस की नेवी क्या कर रही है और दूसरा कि iran की नेवी स्ट्रेट ऑफ हॉर्मूज में अमेरिका के तेल के टैंकर्स को रोकती क्यों है। दोस्तों, यूनाइटेड स्टेट्स और iran के बीच खराब रिलेशंस का एक लंबा इतिहास रहा है। ये इतिहास उन्नीस सौ उन्यासी में ईरानियन रेवोल्यूशन से जुड़ा है, जब iran के शाह को बाहर फेंक दिया गया था, जिसको अमेरिका का सपोर्ट भी था। इस रेवोल्यूशन के बाद iran से मोनार्की सिस्टम को पूरी तरह से ख़त्म कर दिया गया और फिर iran एक इस्लामिक रिपब्लिक बना, जिसको फिर लीड किया रुहुल्लाह खोमेनी ने। दोस्तों, तब से लेकर आज तक iran और यूएस के बीच संघर्ष और शत्रुता के कई मामले सामने आए, जिनमें एक iran इराक वॉर शामिल है, जिसमें यूएस ने इराक को पूरा समर्थन दिया, और दूसरा पर्सियन गल्फ में यूएस नेवी की बढ़ती हुई उपस्थिति। दोस्तों, आज पर्सियन गल्फ में यूनाइटेड स्टेट्स की इस उपस्थिति की वजह से स्ट्रेट ऑफ हॉर्मूज में इन दोनों के बीच कई सालों से खींचातानी चल रही है। मैं थोड़ा सा आपको यहाँ पे स्ट्रेट ऑफ हॉर्मूज की जियोपॉलिटिकल इंपॉर्टेंस के बारे में बताना चाहूँगा। दोस्तों, Strait of Hormuz Persian Gulf और गल्फ ऑफ ओमान के बीच मौजूद एक बहुत ही इंपॉर्टेंट मैरीटाइम चोक पॉइंट है। दोस्तों, ये दुनिया का सबसे स्ट्रैटेजिक वाटरवेज में से एक है, जिसके माध्यम से ग्लोबल ऑयल सप्लाई का एक बहुत महत्वपूर्ण हिस्सा गुजरता है। ये पर्सियन गल्फ में तैंतीस किलोमीटर चौड़ी नैरो वाटरवे है, मगर आप इसके साइज पे मत जाइए दोस्तों। दुनिया की लगभग बीस परसेंट ऑयल सप्लाई इस नैरो स्ट्रेट से ट्रांसपोर्ट की जाती है, जो प्रतिदिन के हिसाब से अराउंड इक्कीस मिलियन बैरल्स है। सऊदी अरेबिया, इराक, iran और यूनाइटेड अरब एमिरेट्स जैसे तेल उत्पाद करने वाले देश इंटरनेशनल मार्केट्स में अपने तेल एक्सपोर्ट करने के लिए इसी स्ट्रेट ऑफ हॉर्मूज पर निर्भर करते हैं। यहाँ अगर किसी भी तरह की रुकावट होती है तो उसका सीधा असर ग्लोबल एनर्जी मार्केट्स पर पड़ता है। दोस्तों, स्ट्रेट ऑफ हॉर्मूज में रुकावट आने से न केवल तेल इंपोर्ट करने वाले देशों पर इसका असर पड़ता है, बल्कि इससे पूरी ग्लोबल सप्लाई चेन बिगड़ जाती है। इतना स्ट्रैटेजिक इंपॉर्टेंस है स्ट्रेट ऑफ हॉर्मूज का। अब बात आती है कि जब भी यूनाइटेड स्टेट्स के तेल के टैंकर्स यहाँ से गुजरते हैं तो iran की नेवी के साथ इनका क्लैश क्यों हो जाता है।
देखिए, iran की ज्योग्राफी उसे स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज को कंट्रोल करने का एक बहुत बड़ा एडवांटेज देती है। ये स्ट्रेट iran के साउदर्न कोस्ट लाइन में पड़ने के कारण iran को यहाँ पर आसानी से एक्सेस मिल जाता है, जिसकी वजह से iran इस स्ट्रेट पर दूसरे देशों के मुकाबले ज़्यादा पावर प्रोजेक्ट कर पाता है और अपना दबदबा बनाए रख पाता है। और वैसे भी तैंतीस किलोमीटर्स का एक बहुत ही नैरो वाटरवे होने के कारण iran बड़ी आसानी से अपनी नेवी और कोस्टल डिफेंस फोर्सेस को इस स्ट्रेट पे बिठाकर इस पे निगरानी रख पाता है और ज़रूरत पड़ने पर यहाँ से गुजरने वाली शिप्स को रोक भी सकता है। ये iran का एक बहुत बड़ा ज्योग्राफिकल एडवांटेज है। अब ये स्ट्रैटेजिक बॉटलनेक iran को एक स्पेशल एबिलिटी देता है जिससे iran ग्लोबल एनर्जी मार्केट्स में खलबली मचा सकता है जिससे iran ग्लोबल एनर्जी मार्केट्स में खलबली मचा सकता है। और जो देश अपने तेल की सप्लाई के लिए इसी स्ट्रेट पे निर्भर है उनकी सप्लाई को रोक भी सकता है। दोस्तों, पर्सियन गल्फ में यूनाइटेड स्टेट्स ने भी कई दशकों से अपनी मिलिट्री प्रेजेंस बनाई रखी है। U S navy regularly patrolling करती है और साथ ही साथ अपने नेवल एसेट्स को जैसे कि एयरक्राफ्ट कैरियर्स, डिस्ट्रॉयर्स और दूसरे वॉरशिप्स के जरिए इस पर्सियन गल्फ को ऑपरेट करती है। अब यूनाइटेड स्टेट्स का कहना यह है कि भाई हम मानते हैं कि स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज पर आप लोगों का एक ज्योग्राफिकल एडवांटेज है, मगर इसका मतलब ये तो नहीं है कि आप जब चाहो किसी का भी जहाज़ रोक दो, तो हम ऐसा होने नहीं देंगे। दोस्तों, इसी वजह से Strait of Hormuz United States और iran के बीच का सोर्स ऑफ कंटेंशन बना हुआ है। पर्सियन गल्फ में यूनाइटेड स्टेट्स का main objective Strait of Hormuz से गुजरने वाली सभी कमर्शियल वेजल्स जैसे ऑयल टैंकर्स की सिक्योरिटी इंश्योर करना है। और यूनाइटेड स्टेट्स ऐसा इसलिए करना चाहता है क्योंकि ग्लोबल एनर्जी मार्केट्स के लिए इस रीजन की इंपॉर्टेंस को देखते हुए तेल की सप्लाई की रक्षा करना यूनाइटेड स्टेट्स और उसकी अलाइज के लिए स्ट्रैटेजिकली बहुत ज़रूरी है। इसीलिए U S navy Persian Gulf में iran और इराक से होने वाली समुद्री डकैती और आतंकवादी गतिविधियों से निपटने के लिए यहाँ से गुजरने वाली कमर्शियल शिप्स को सिक्योरिटी एस्कॉर्ट्स प्रोवाइड करती है। और नो डाउट यू एस iran का कोई सगा तो है नहीं, जाहिर सी बात है कि यू एस ऐसा अपने और अपने अलाइज के फायदे के लिए कर रहा है। दोस्तों, Strait of Hormuz United States के लिए जियोपॉलिटिकली इतना क्रूशियल इसलिए है क्योंकि ये Strait of Hormuz Persian Gulf को इंडियन ओशियन से जोड़ता है और यही स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज iran को यूनाइटेड अरब एमिरेट्स और ओमान से अलग करती है और ये दोनों ही मिडल ईस्ट में यू एस के अलाइज हैं। और सिर्फ यही दो नहीं बल्कि सऊदी अरेबिया, बहरीन, कुवैत और कतार भी यू एस के अलाइज हैं, जिनको इसी रास्ते से एल एन जी और कच्चा तेल दुनिया में एक्सपोर्ट करना होता है।
तो यूएस अपने फायदे के लिए इसी रीजन में अपना दबदबा बनाए रखना चाहता है। दोस्तों, अब बात आती है कि iran की नेवी स्ट्रेट of Hormuz में अमेरिकन ऑयल टैंकर्स पे गोलियां क्यों चलाती है। दोस्तों, उन्नीस सौ अस्सी के दशक में जब iran और इराक के बीच कॉन्फ्लिक्ट चल रहा था, तब strait of Hormuz Iran और iran के बीच मेन पॉइंट ऑफ कॉन्फ्लिक्ट बन गया था। दोनों के बीच टैंकर वॉर शुरू हो गया था, जिसमें दोनों आपस में एक दूसरे के तेल के जहाज़ों को समंदर में डुबाने में उतारू हो गए थे। दोनों एक दूसरे के जहाज़ों पर धड़ाधड़ गोलियां चलाते थे। अब इन दोनों के बीच जो क्रॉस फायर चल रही थी, इससे कुवैतियों को भी दोनों तरफ से थ्रेट्स मिल रहे थे। कुवैती शिप्स को ये iran इराक दोनों टारगेट कर रहे थे। तो कुवैत ने इससे बचने के लिए एक बढ़िया सी तरकीब निकाली। कुवैत ने अपने जहाज़ों पर से अपने कुवैती नेशनल फ्लैग्स को हटाकर अमेरिकन फ्लैग्स लगा लिए और फिर बड़े आराम से यूएस नेवी के प्रोटेक्शन में अपनी आइडेंटिटी को छुपाकर अमेरिकन आइडेंटिटी को लेकर अपने शिपमेंट्स को निकाल लेता और साथ में अमेरिकन्स को भी इसका अच्छा खासा प्रॉफिट मिलता। तो दोस्तों, ये सब बहुत पहले से चल रहा है, मगर दो हज़ार अठारह के बाद से ये चीज़ें कुछ ज़्यादा बढ़ गई हैं। जब डोनाल्ड ट्रंप यूएस प्रेसिडेंट थे, तब उन्होंने दो हज़ार पंद्रह में बने Joint Comprehensive Plan of Action J C P O A से विड्रॉ कर लिया था। दोस्तों, इस प्लान ऑफ एक्शन के ज़रिए दुनिया की छह बड़ी शक्तियां United States, United Kingdom, France, Germany, Russia और चाइना ने मिलकर iran से एक सौदा किया कि iran अगर अपने न्यूक्लियर एक्टिविटीज़ को कम कर दे तो उसके बदले उसके ऊपर जितने इकोनॉमिक सैंक्शंस लगे हैं उनको हटा दिया जाएगा। मगर यूनाइटेड स्टेट्स ने दो हज़ार अठारह में इस प्लान ऑफ एक्शन से विड्रॉ कर लिया और फिर से iran पे सैंक्शंस लगा दिए। iran के न्यूक्लियर डेवलपमेंट और फाइनेंसेस को भारी नुकसान हुआ और इसी कारण से यूनाइटेड स्टेट्स से बदला लेने के लिए iran आए दिन पर्सियन गल्फ में स्ट्रेट of Hormuz के रास्ते में रुकावट डालता है, अमेरिका के जहाज़ों को टारगेट करता है, उन पे फायरिंग करता है, उनको सीज करने की कोशिश करता है। दोस्तों, यही कारण है कि क्यों पर्सियन गल्फ में यूनाइटेड स्टेट्स अपनी उपस्थिति को बढ़ाना चाहता है और क्यों यूनाइटेड स्टेट्स और iran स्ट्रेट of Hormuz में एक दूसरे से भिड़ जाते हैं। Now finally इसको लेकर मैं आप सभी के ओपिनियंस जानना चाहूँगा। कमेंट सेक्शन में अपनी ओपिनियंस शेयर कीजिए। I wish you all a very good health. जय हिंद।